हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस बार का जो सैटरडे और संडे है वो डबल धमाका होगा, मतलब सैटरडे को भी दो मैच होंगे और संडे को भी दो मैच होंगे। पहला मैच जो है जिसकी हम बात कर रहे हैं आज, वो होगा दिल्ली और मुंबई के बीच में। एक है आर्थिक राजधानी, एक है देश की राजधानी। अगर हम पिछले मैच की बात करें तो मुंबई इंडियंस को 9 विकेट से हार झेलनी पड़ी थी राजस्थान के खिलाफ। और वहीं अगर हम बात करें दिल्ली की, तो दिल्ली ने पिछला मैच जीता था, 4 रन से जीता था। काफ़ी शानदार मैच देखने को मिला था, 224 बोर्ड पे लगा दिए थे। फिर गुजरात टाइटंस ने मात्र 220 ही बना पाया, 4 रन से जीत मिली थी। तो आप ये कह सकते हैं कि एक टीम जो है वो जीत करके आ रही है, एक टीम हार करके आ रही है। अब यहाँ से वो चाहेंगे कि अपने जो इनका पॉइंट्स टेबल में नंबर है उसको थोड़ा टैली को और बढ़ाया जाए, तो एक इंटरेस्टिंग मुकाबला देखने को मिल सकता है। और जिस तरह का अभी तक दो मैच यहाँ पे देखे गए हैं अरुण जेटली स्टेडियम में, हाई स्कोरिंग गेम देखने को मिले हैं, तो ये कह सकते हैं कि आज का जो मैच है उसमें भी आपको हाई स्कोरिंग गेम देखने को मिल सकता है, इसकी पूरी संभावना है। चलिए, बहुत ज्यादा आपका समय ना वेस्ट करते हुए हम इस एनालिसिस की शुरुआत करते हैं। आपने स्क्रीन पे देख सकते हैं DC vs MI 43वां मैच है, 27 अप्रैल, अरुण जेटली स्टेडियम 3:30 बजे से खेला जाएगा। स्टार स्पोर्ट्स और जियो सिनेमा में आप इसको देख सकते हैं। ठीक है, हेड टू हेड कंपैरिजन की बात कर लेते हैं। इन दोनों ही टीमों के बीच में 34 मैच खेले गए हैं, जिसमें से आप देख सकते हैं MI का जो पलड़ा है वो काफी ज्यादा भारी नजर आता है। यहाँ पे 19 मैच जीते उन्होंने और दिल्ली कैपिटल से मात्र 15 मैच जीते हैं, तो 4 मैच जो है वो ज्यादा जीते हैं दिल्ली मुंबई इंडियंस ने। ऑब्वियस सी बात है कि जो मुंबई इंडियंस की साइड है वो बहुत अच्छी रही है, 5 टाइटल उन्होंने अपने नाम किए हैं, तो आप कह सकते हैं कि इनका जो पलड़ा रहा है वो हमेशा सही भारी रहा है। आगे चलिए बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट स्टैट्स की। बीच के ओवरों में पंत के 243 रन ipl 2024 में सभी बल्लेबाजों में सबसे ज्यादा हैं। तो जो बीच के ओवर से 7 से लेकर के जो 15 के ओवर्स हैं, यहाँ पे आप कह सकते हैं कि जो rishabhpant है उनका जो खेलने का तरीका है, जिस तरह से रन कंसीड करते हैं वो काफी अच्छा है। ठीक है, इस सीजन में पावर प्ले में कैपिटल्स की दूसरी सबसे खराब इकोनॉमी रेट है 10.46। तो ये भी एक, जहां बल्लेबाजी में कप्तान अच्छा कमाल कर रहे हैं, वहीं पे अगर गेंदबाजी की बात करें थोड़ा सा मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। इसी वजह से कई सारे जो मैचेस रहे हैं वो उनके फेवर में नहीं गए हैं खराब गेंदबाजी के कारण, तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात होगी उनके लिए। rohitsharma ने के आईपीएल में DC के खिलाफ 1026 रन है, आप समझ सकते हैं कितना शानदार रिकॉर्ड उनका। दिल्ली फ्रेंचाइजी के खिलाफ सर्वाधिक रनों के विराट कोहली के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ने के लिए 5 रनों की और जरूरत है। मतलब मुझे लगता है कि 1032 रन बना लेंगे तो वो विराट कोहली को पीछे छोड़ देंगे। तो आप समझ सकते हैं कि दिल्ली के खिलाफ उनका जो रिकॉर्ड है वो बहुत अच्छा है। और ये अगर आप फैंटेसी टीम खेलते हैं, फैंटेसी में आप वो करते हैं, तो आप ये कह सकते हैं कि ये जो स्टैट है ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टैट है आपके लिए। ठीक है, चलिए आईपीएल में बुमराह ने शॉ को 16 गेंदों में 2 बार आउट किया है। शॉ बुमराह के खिलाफ केवल 72.7 की औसत से रन बनाते हैं, जबकि उनका औसत 8 का है। वहां पे स्ट्राइक रेट है एक्चुअली में। अक्षर पटेल 45 गेंदों में 3 बार बुमराह का शिकार बने हैं और उनका स्ट्राइक रेट जो रहा है वो 102.20 का रहा है। तो आप कह सकते हैं कि बुमराह जो रहे हैं, बुमराह सिर्फ शॉ और अक्षर पटेल के खिलाफ नहीं, वो हर बल्लेबाज के ऊपर हावी रहे हैं। तो आप कभी भी इसको चीज को कंपेरिजन करेंगे तो आप हमेशा ये पाएंगे कि बुमराह हर बल्लेबाज से थोड़ा सा एबव ही रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं रोहित को 10 आईपीएल पारियों में अक्षर ने 3 बार आउट किया है और उनका स्ट्राइक रेट केवल 91.3 का रहा है। खलील अहमद ने इस बीच टूर्नामेंट में 26 गेंदों में 3 बार पांड्या को वापस भेजा है। तो लेफ्ट आर्म स्पिनर के खिलाफ rohitsharma का फिलहाल डीसी के अगेंस्ट अगर आप बात करें तो उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है। वहीं अगर पांड्या की बात करें तो पांड्या का भी लेफ्ट आर्म सेमर के सामने अच्छा रिकॉर्ड नहीं रहा है। तो इन दोनों को थोड़ा सा इस बात को ध्यान देने वाली बात यहाँ पे जरूर होगी। ठीक है, आगे बात करते हैं। ये दिल्ली का फुल स्क्वाड है, आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे है। और इसके बाद चलिए हम बात कर लेते हैं कि प्रोबेबल 11 क्या हो सकती है दिल्ली कैपिटल्स की। Prithvi Shaw, Jake Fraser McGurk, Shai Hope, Rishabhpant कप्तान और wicket keeper, Tristan Stubbs, Abhishek Porel, Axar Patel, Kuldeep Yadav, Anrich Nortje या जॉय रिचर्डसन, मुकेश कुमार या खलील अहमद, मुकेश कुमार और खलील अहमद। तो ये है प्रोबेबल 11, ये हो सकती है। इसमें कुछ चेंजेस आपको हो सकता है कि देखने को मिल जाएं। चलिए आगे देख लेते हैं। ये मुंबई का फुल स्क्वाड है, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके बाद चलिए हम बात कर लेते हैं कि क्या हो सकता है जो एमआई का प्रोबेबल 11 है वो क्या हो सकती है। ठीक है, चलिए इस पे बात कर लेते हैं। Rohit Sharma, Ishan Kishan wicket keeper, Suryakumar Yadav, Tilak Varma, Hardik Pandya कप्तान है, Tim David, Nehal Wadhera, Mohammad Nabi, Gerald Coetzee, Piyush Chawla और jaspritbumrah। ये एमआई की प्रोबेबल 11 है। ठीक है, इसके बाद चलिए हम बात कर लेते हैं कि आगे क्या है प्लेयर्स टू वॉच, किन खिलाड़ियों को यहाँ पे देखने लायक बात होगी। इस सीजन में कुलदीप यादव का प्रदर्शन शानदार रहा है, 12 विकेट के साथ 7.54 की इकॉनमी, 12 विकेट और इकॉनमी आप देखें कितनी शानदार रही है। वह पर्पल कैप से एक विकेट दूर है, मतलब यहाँ पे एक विकेट अगर और ले लेंगे, एक दो विकेट ले लेंगे तो पर्पल कैप जो रहेगी उनके नाम हो जाएगी। ठीक है, लेकिन जो सबसे प्रभावशाली है वह बीच के ओवर में उनके 11 विकेट है। 7 से लेकर के 14 या 15 ओवर के बीच जो गेंदबाजी रहती है वहां पे उनका रिकॉर्ड जो है वो काफी अच्छा रहा है। बीच के ओवर में उनके 11 विकेट है, जो इस सीजन में संयुक्त रूप से सबसे अधिक है। वह भी इस चरण में महज 6.40 की इकॉनमी रेट भी देखिए ना, बहुत ज्यादा रन भी खर्च करते हैं और विकेट भी निकालते हैं, तो ये दोनों चीजें काफी अच्छी है उनके लिए। एमआई का मध्य क्रम उनका सबसे मजबूत पक्ष नहीं रहा है और कुलदीप अपनी संख्या में और इजाफा कर सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि जो मिडिल ऑर्डर रहा है मुंबई इंडियंस का वो अभी तक उतना अच्छा नहीं रहा है। आपने देखा है कि शुरुआत में किस तरह से बैक टू बैक मैचेस हार रहे थे और फिर जब जीतना चालू किया तो भी ये प्रॉब्लम बनी रही है उनके साथ, तो थोड़ा सा दिक्कत वाली बात रही है। और वहां पे आप कह सकते हैं कि कुलदीप यादव जो रहे हैं वो बेहद इफेक्टिव साबित हो सकते हैं। ठीक है, हार्दिक पांड्या के लिए कुछ खास योजना नहीं बनाई गई है। आप क्या मतलब उनका आईपीएल ये जो 24 रहा है वो भी बहुत अच्छा नहीं गया है। ipl 2024 में 8 पारियों में उन्होंने 21.57 की औसत से और 142 के स्ट्राइक रेट से मात्र 151 रन बनाए हैं। ठीक है, अभी तक उनका जो बेस्ट है उनकी तरफ से नहीं देखा गया है अपनी टीम के लिए या खुद के लिए भी, अपनी टीम के लिए भी नहीं देखा गया है। गेंद के साथ वह 10.94 की इकॉनमी के रेट के साथ केवल 4 विकेट लेने में सफल रहे हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टैट है। ठीक है, केवल 4 विकेट लिया है उन्होंने। तो गेंदबाजी और बल्लेबाजी आप कह सकते हैं दोनों ही उसमें वो खरे नहीं उतरे हैं अपनी टीम के लिए, तो एक चिंता का विषय जरूर रहा है। बल्लेबाजी के दौरान पांड्या का बैटिंग ऑर्डर भी एक प्रमुख चर्चा का विषय रहा है। थोड़ा अप डाउन करते रहे, कभी ऊपर आ जाते हैं कभी नीचे आ रहे थे, तो ये भी एक थोड़ा सा प्रॉब्लम वाली बात है कि वो एक जगह स्टेबल होकर के बल्लेबाजी नहीं कर रहे हैं, ये थोड़ा सा दिक्कत वाली बात है। MI के पिछले गेम में वह तिलक वर्मा और नेहल वढेरा के बीच 99 रनों की मजबूत साझेदारी के बाद आए और 10 रन प्रति गेंद के साथ खेल की गति को खत्म कर दिया। तो जिस तरह से वो बल्लेबाजी वहां पे चल रही थी, पूरा जो आप ये कह सकते हैं कि एक मोमेंटम बना था उसको पूरा खराब कर दिया। तो ये एक समस्या रही है अभी तक पांड्या के साथ, और इससे जितना जल्दी वो डील करेंगे मुझे लगता है कि उतना उनके लिए भी अच्छा है और उनकी टीम के लिए भी अच्छा होगा। ठीक है, पिच रिपोर्ट की बात कर लेते हैं। दिल्ली में 2 मैच रन रन और सिर्फ रन बने हैं, इसके अलावा कुछ नहीं हुआ है। एकदम बेहिसाब रन, दोनों टीमों ने यहाँ 2 मैच में 57 छक्के लगाए हैं। आप समझ सकते हैं 2 मैच में 57 छक्के, जिसमें 4 पारियों में 3 बार 200 का स्कोर टूटा है। मतलब 3 पारियों में 4 मैच हुए हैं जिसमें 3 पारियों में 200 प्लस बने हैं। सिर्फ एक ही मैच हुआ है जिसमें 199 बने थे। देखिए, और सबसे कम स्कोर 199 है। छोटी चौकोर सीमाएं सूर्यकुमार यादव, टिम डेविड और जैक फ्रेजर मैक जैसे खिलाड़ियों को तस्वीर में ला सकती हैं, मतलब उनको फ्रेम में ला सकती है जिस तरह से वो खेलते हैं, उनका तरीका है खेलने का। एक और हाई स्कोरिंग मामला जो है वो मैच कह सकते हैं कि यहाँ पे देखने को मिल सकता है। हालांकि दिल्ली में पहले दिन का खेल होगा और इसका मतलब यह है कि स्पिनरों के लिए कुछ सहायता हो सकती है। दिन का तापमान 38 डिग्री के आसपास रहेगा। जैसा हमने बताया है कि आज का जो मैच रहेगा वो 3:30 बजे से स्टार्ट होगा, तो दिन दिन का पूरा खेल रहेगा, ड्यू का उतना कोई इफेक्ट नहीं देखने को समझ में आएगा। तो ये कह सकते हैं कि थोड़ा सा जो स्पिनर्स हैं वो अच्छा अहम रोल प्ले कर सकते हैं। जैसे हमने बात की कि आप कुलदीप यादव को देखिए, अक्षर पटेल हैं, तो ये यहाँ पे आप कह सकते हैं। अगर वहीं पे हम मुंबई की बात करें तो मुंबई के बाद अगर आप देखें तो मुंबई के बाद कौन है, मोहम्मद नबी हैं, पीयूष चावला है, इन दोनों को थोड़ा सा जो मदद है वो देखने को मिल सकती है गेंदबाजी में। चलिए आगे बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट के बाद ग्राउंड स्टैट देख लेते हैं। 2 मैच हुए हैं जैसा हमने बताया था, और पहली बैटिंग करने वाली टीम ने दोनों मैच जीते हैं। पहली इनिंग का फर्स्ट अगर आप एवरेज देखेंगे तो 245 रहा है, और वहीं अगर दूसरी इनिंग का एवरेज स्कोर देखेंगे तो 210 रहा है। सब 200 पार है, इतने ज़्यादा रन यहाँ पे बने हैं। 266 बनाए थे सनराइजर्स हैदराबाद ने दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ, और उसी मैच में उसको चेज करते हुए 199 पे ऑल आउट हो गई थी दिल्ली कैपिटल्स। तो ये रहा है यहाँ के अभी तक के 2 मैचों का लेखा जोखा। लास्ट में हम बात कर लेते हैं फैंटेसी टीम। अगर आप फैंटेसी टीम बनाते हैं तो आप हमारी टीम को भी कंसिडर कर सकते हैं, जैसा आपका आप ये कह सकते हैं कि नॉलेज है या जिस तरह से एनालाइज करते हैं तो आप हमारी टीम को भी कंसिडर कर सकते हैं, और नहीं भी करते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप अपनी टीम जो भी आप बना रहे हैं तो वो हमें कमेंट बॉक्स पे लिख के ज़रूर बताएं। हमारा जो एनालिसिस रहता है वो सारे मैच को देख करके रहता है, ग्राउंड में या अपोजिशन कौन सी टीम है, किनके खिलाफ कैसा प्रदर्शन रहता है, उसको इन सभी चीज़ों को हम एनालाइज करने के बाद अपनी टीम बनाते हैं। विकेट कीपर के रूप में मैंने rishabhpant को रखा है और ईशान किशन को जगह दी है। वहीं बैटर्स के रूप में Jake Fraser McGurk, Rohit Sharma, Suryakumar Yadav, Tilak Varma को जगह दी है, और ऑलराउंडर्स में अक्षर पटेल, हार्दिक पांड्या को मैंने जगह दी है। बॉलर्स में मैंने कुलदीप यादव, jaspritbumrah और खलील अहमद को जगह दी है। कप्तानी मैंने rohitsharma को दी है। जैसे हमने शुरुआत में ही बताया था कि rohitsharma का जो रिकॉर्ड रहा है, यहाँ पे अगर आप देखें, जैसे हमने शुरुआत में कहा था कि आप इस स्टैट को जरूर देखिएगा, rohitsharma की आईपीएल में DC के खिलाफ 1026 रन है, तो उनके खिलाफ हमेशा ही उनका बल्ला चलता रहा है। तो आप ये कह सकते हैं कि यहाँ पे ये चीज़ अच्छी है। तो जब आप यहाँ पे बात करेंगे तो मैंने इसीलिए कप्तानी जो है rohitsharma को दी है क्योंकि उनके बल्ले से रन निकलने की पूरी पूरी संभावना यहाँ पे देखने को मिल रही है। और उप कप्तान मैंने rishabhpant को बनाया क्योंकि उनका वो घर है, वहाँ पे वो हमेशा ही अच्छा प्रदर्शन करते आ रहे हैं और विकेट कीपर है साथ में, तो वो भी वहाँ पे भी अगर कैच पकड़ते हैं, रन आउट करते हैं या स्टंपिंग करते हैं तो वो आपके पास पॉइंट्स आगे जुड़ते हैं। तो ये रही हमारी फैंटेसी टीम, ठीक है। तो <clears throat> ये तो रहा पूरे मैच का और फैंटेसी टीम का एनालिसिस। अगर वैसे बात करें तो मुझको ऐसा लगता है कि जिस तरह से अभी थोड़ा सा पर्सनली मेरा ऐसा मानना है कि मुंबई इंडियंस का पलड़ा भारी रहेगा, भले ये दिल्ली का घर है लेकिन मुंबई इंडियंस काफ़ी शानदार प्रदर्शन कर रही है। हालांकि पिछला मैच अच्छा रहा है दिल्ली कैपिटल्स के लिए, तो दिल्ली कैपिटल्स को कम नहीं, बिल्कुल नहीं आका जा सकता है। मुंबई इंडियंस भी नहीं आकर रही होगी, हम भी कम नहीं आकर रहे। मजेदार मैच तो होने वाला है, लेकिन शायद मुझको ऐसा लगता है कि दिल्ली कैपिटल्स, माफ कीजिएगा, मुंबई इंडियंस ये मैच जीत सकती है। वैसे आपको क्या लगता है कि कौन सी टीम ये मैच जीतेगी, हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो आपको क्या करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना है ताकि आपको नोटिफिकेशन सारी मिलती रहे। तो अभी इस वीडियो के लिए इतना ही, और आपको एक घंटे बाद हमारा जो दूसरा मैच होने वाला है वो होगा लखनऊ सुपर जायंट्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच में, तो उसका भी वीडियो, प्रीव्यू वीडियो आपको मिल जाएगा। तो अभी वहाँ पे भी आप जाके अपना प्यार जरूर दिखाइएगा। अभी के लिए इतना ही, thank you very much.